नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है नवीन और आप देख रहे है टेक्निकल गॉर्मेंट जोब स्टडी ओफिशल यूट्यूब चैनल तो देखिए दोस्तों गर आप एक सरकारी नोकरी पाना चाते हैं तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड नियूज है क्योंकि 4S Department यानि की 1 विभाग में आ चुकी है साल 2024 की नई भरतियां जिहां दोस्तों दो अलग-अलग पोस्त पर ये भरती निकाली गई है तो कि 4S Department की भरती है 10 वी पास से लेकर के 12 वी पास, ग्रेजूट पास सभी के लिए भरतियां आ चुकी है आज के एस वीडियो में हम आपको एक एक करके इन भरतियों के बारे में पूरी जानकाई देंगे दोस्तों गर आपकी एज़े 18 से 45 साल तक की तो आप इन भरतियों के लिए अपलाई कर सकते हैं यहाँ पर हम आप सभी के लिए दो नई भरतियों की जानका लेकर आए हैं फोरेस्ट डेपार्टमेंट की अलावा एको नई सरकारी नोगरी का नोडिफिकेशन जारी किया गया है यह जो भरती है औल इंडिया की भरती है अगर आप इंडिया में किसी भी स्टेट या डिस्टिक में रहते हैं तो आप सभी केंडियेट्स हो हैं मेल और फीमेल अपलाई कर सकते हैं तो आप इतन शुरू हो चुके हैं अगर अभी तक आपने अपलाई नहीं क्या है और आज ही हमारे official YouTube channel technical government job study को subscribe कीजेगा ये रहा subscribe करने का बटन इसे दबा दीजेगा पास में आपको घंटी का bell icon मिलेगा उसको दबाने के बाद आपको नई भरतियों की जानकरी सबसे पहले मिल जाएगी तो bell icon को दबा करके all कीजेगा ये जो challenge है इंडिया का number one education challenge है जहाँ पर आप विजिट करके नई भरतियों की जानकरी सबसे पहले दी जाती है तो विजिट कीजेगा और apply जरू कीजेगा दोस्तों इन भरतियों की जानकरी के लिए हम आपको सीधा हमारी official website पर लेके चलते हैं ये हमारी official website है rosegarwithnavin.com यहाँ पर आकर कि आप नई भरतियों की जानकरी ले सकते हैं और apply भी का सकते हैं आप चाहें तो इसे google में भी type करके search का सकते हैं तो दो नई भरतियों की जानकरी हम आपको देने वाले हैं JPSC की तरफ से notification जारी किया गया है दो प्रकार की वेकेंसी है forest range officer की वेकेंसी है और यहाँ पर दूसरे नंबर की जो भरती है assistant forest conservator की वेकेंसी है 78 है और 170 post है टोटल मिला करके 248 वेकेंसी यहाँ पर निकाली गई है ठीके selection के process में यहाँ पर आपका written exam होगा physical test होगा medical test और finally आपकी document verification होगे दोस्तों यहाँ पर जो application fee से वो आप दिसके जन्नल OBC के लिए 600 है SCST के लिए 100 है आप सभी को payment जो है online करना होगा वही qualification की बात की जाए तो इस भरती के लिए केवल graduate pass के इंडिकेट्स हों है apply कर सकते हैं आवे दिन इसके शुरू हो चुके है last day बढ़ा दी गई है कल तक इसके आवे दिन आपको करने होंगे last day इसकी कल है तो यह रहा apply करनेगा process यहां से आपको click करके apply करना होगा यह रहा notification यहां पर आकर कि आप भरती की पूरी जान कर ले सकते हैं और apply भी कर सकते हैं आवे दिन शुरू हो चुके हैं जल्दी apply कीजेगा अब दोस्तों जल्दी से आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर की भरती के बारे में बात करते हैं जो कि आप दिसकते हैं साइटे अकैदमी के तरफ से निकाली गई है साल 2024 की भरती यह जो जौब है सेंटरल गवर्मेंट की जौब है Ministry of Culture की तरफ से notification जारी किया गया है multiple jobs यहाँ पर है दस्वी पास से लेकर के बारवी पास के लिए भरती है दस्वी पास के इंडियेट्स हो है MTS यानि की multitasking staff की vacancy के लिए apply कर सकते हैं दस्वी बारवी सभी के लिए यहाँ पर vacancies है बारा पोस्ट यहाँ पर है आवे दिन आपसे offline मागे जा रहे है आवे दिन जो है यहाँ पर 16 सितमबर तक चलेंगे ठीके एक्जाम भी होगा admit card आपको कब डावलोड करना है वो भी आपको पता चल जाएगा आगे वीडियो के अंदर application fee जो है यहाँ पर बिलकुल free है और यहाँ पर जो age limit है 18 से 50 साल रखी गई है qualification में आप दे सकते हैं हर एक post के लिए अलग-अलग qualification है ताकि आप यहाँ पर check out करके apply कर सके हैं salary हर एक post के लिए अलग-अलग दी गई है तो यहाँ आपर जो है 56,900 रुपे तक पर मत आपको salary मिल रही है दोस्तो काफी short में हम आपको यह update दे रहे हैं ताकि आप जल से जल apply कर सके इनका अगर आप details में पुरी जानकरी लेना चाते हैं तो आप हमारे challenge पर visit कर सकते हैं हर एक vacancy के लिए आपको details में जानकरी दी गई है तो challenge पर visit करके आप जानकर ले सकते हैं यहाँ पर selection के process में आपका exam है skill test, document verification और आपका medical exam भी है कौन-कौन से document क्या आप चिकता है वो आप पुरी list देख सकते हैं आधार card, passport, photograph, signature, mobile number, email ID, qualification के certificate, card certificate और जो भी documents आपके पास है भरतियों से जुड़े हैं वो आप लगा सकते हैं आप इदन कैसे करना है शुरू हो चुके हैं यह रहे लिक यहाँ से आप क्लिक करके application फोरम को download कर सकते हैं यह फोरम आपको मिल जाएगा आप देसे मिनिस्ट्री ओफ कल्चर की तरफ से notification है बाकी notification यह रहा आपके सामने अधिक जानकरी के लिए आप इन्हें चेक आउट कीजेगा और आप हमारी website और विजिट कीजेगा और चिनन को सब्सक्राइब कीजेगा जेहिंजे भारत